आज सावन का पहला सोमवार है, दक्ष प्रजापति की क्या मान्यता है?
सावन का पहला सोमवार है, दक्ष की बहुत बड़ी मान्यता है। यहाँ भोलेनाथ पूरे महीने प्रसिद्ध रहते हैं, यहीं प्रकट रहते हैं, भक्तों को दर्शन भी देते हैं और सबकी मनोकामना पूर्ण भी करते हैं।
क्या लगातार इस मंदिर में दर्शन करने आते हो?
हाँ जी, लगातार दर्शन करने आते हैं।
कैसा लगा दर्शन करके?
बहुत अच्छा है, बहुत मन को संतुष्टि मिलती है और जो जो भी भगवान जी से मांगा है वो पूरा हुआ है।
क्या मान्यता है वहाँ पर?
दक्ष मंदिर में आज पहला सोमवार हम दर्शन करने आए हैं और यहाँ की मान्यता यह है कि पूरे सावन, पूरे एक महीना शिव जी यहीं रहते हैं और जो लड़कियाँ होती हैं उनकी जो मनोकामनाएं वो पूर्ण होती हैं। हम पूरी श्रद्धा से सावन का सोमवार आज मनाने के लिए आए हैं और सावन में ये मान्यता है कि जो भी आप मनोकामना मानते हैं वो पूर्ण होती हैं।
लगातार आते हो इस मंदिर में दर्शन करने?
हाँ जी, मैं लगातार आ रही हूँ यहाँ इस मंदिर में और बहुत अच्छा लगता है और जलाभिषेक करने के लिए ये बहुत अच्छी मान्यता वाला मंदिर है, तो इसलिए हम लोग आते हैं हर साल यहाँ।
श्रावण का महीना है, भगवान शिव का प्रिय महीना है और ये भगवान शिव की ससुराल है। दुनिया का प्रथम महादेव का मंदिर है। भगवान शिव ने वरदान दिया था कि मैं श्रावण के महीने में यहीं रहूँगा, अतः भगवान शिव श्रावण के महीने में यहीं रहते हैं। और श्रावण का पहला सोमवार है तो विशेष भव्य आरती इसलिए की जाती है कि भगवान के आगमन का स्वागत किया जाता है। इस उद्देश्य से ये आरती की जाती है कि भगवान भोलेनाथ हमारी अपनी ससुराल में श्रावण के पहले सोमवार को पधार रहे हैं।
किस किस चीज़ से आते?
तो भगवान शिव की ससुराल है और भगवान शिव के मस्तक पे जटा श्रावण के महीने में ही गंगा अवतरित हुई थी, इसलिए श्रावण के महीने में गंगा जल, दूध, दही, घी, शहद, बूरा, गन्ने का रस, बिल्वपत्र, धतूरा इत्यादि से भगवान की पूजा की जाती है। भगवान के इस मंदिर में आने पे भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि भगवान शिव श्रावण के महीने में यहीं विराजमान रहते हैं।
चढ़ा के क्या
हम हर वैसे हर सोमवार जल चढ़ाने आते हैं ना, भगवान से मानते हैं कि भगवान हमारा मनोकामना पूरी कर दे। भगवान ने सारी मेरी मनोकामना पूरी कर दी। एक महीने भगवान यहीं पर रहते हैं, आके अपनी ससुराल उनकी है, यहाँ पे रहते हैं, विराजमान है। और इससे बढ़ के और क्या हो गई जो हम यहीं पर रहते हैं। उन्होंने मेरी सारी मनोकामना पूरी कर दी।
कितने सालों से आ रहे हो?
हम चालीस साल हो गए यहीं पे मेरा मकान है, यहीं रहते हैं ना।
कैसा लगता है यहाँ आके?
मैं यहाँ छोड़ के कहीं जा ही नहीं सकते हैं। मेरे बच्चे अमेरिका में, हमारे हस्बैंड जाने को तैयार नहीं होते हैं ना कि वहाँ क्या जाए, जो यहाँ है वहाँ कहीं नहीं है ना। अमेरिका में रहने ही नहीं पसंद करते हैं ना। जो यहाँ पे है कि वहाँ कहीं नहीं है ऐसी चीज़ है ना।
ठीक।